नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं solve tax problem. दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है कैसे आप 2023 में nil GSTR 1 and nil GSTR 3 भी फाइल करेंगे। बहुत ही आसान है। GSTR 1 तो आप सिंगल क्लिक से फाइल कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को देखेंगे। फर्स्ट देखिए दोस्तों, नील GSTR 1 कब होगा? आपने ना कोई बी टू बी सप्लाई किए, ना कोई बी टू सी सप्लाई किए और ना ही कोई debit note credit note issue किए, उस केस पे आप GSTR 1 नील फाइल कर सकते हैं। मगर यहाँ पे एक बात आता है, एक ट्विस्ट। आपका GSTR 1 नील है, इसका मतलब ये नहीं कि आपका GSTR 3B भी नील होगा। काफी सारा क्राइटेरिया है, वो फुलफिल होने के बाद ही आपका GSTR 3B नील होगा। क्या है वो क्राइटेरिया, देखेंगे वीडियो में। जब हम लोग GSTR 3B फाइल करेंगे तब वो देखेंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। फर्स्ट यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अब GSTR 1 फाइल करेंगे, वो भी नील। तो यहाँ पे मैं मंथ चूज कर रहा हूँ जनवरी, और फिर सर्च कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे GSTR 1 आ चुका है। आप यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। अगर मेरा कोई ट्रांजैक्शन होता, मैं B to B, B to C अगर कोई सेल करता, तो फिर यहाँ पे देखिए बी टू सी मुझे यहाँ पे डालना पड़ता, बी टू बी जो इनवॉइस है यहाँ पे मुझे अपलोड करना पड़ता, कोई भी डेबिट नोट क्रेडिट नोट मुझे यहाँ पे देना पड़ता, और साथ में एच एस एन समरी मुझे देना पड़ता। मगर यहाँ पे कुछ भी नहीं है सब। मेरा ना तो कोई बी टू बी इनवॉइस है, ना बी टू सी है, ना कोई डेबिट नोट क्रेडिट नोट है, कुछ भी नहीं है। तो फिर एच एस एन वाइज समरी देने का भी यहाँ पे कोई मतलब बात आता नहीं है। मैं बस यहाँ पे क्या करूँगा, देखिए यहाँ पे फाइल नील GSTR 1 यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। देखिए जैसे ही मैं यहाँ पे फाइल नील GSTR 1 किया, यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, नो आउटवर्ड सप्लाईज। कोई भी अमेंडमेंट मैं नहीं कर रहा हूँ, कोई भी डेबिट नोट क्रेडिट नोट नहीं है, कुछ भी नहीं है। बस यहाँ पे मैं नील GSTR 1 कर दिया। अब मैं करूँगा यहाँ पे फाइल स्टेटमेंट। अब मुझे यहाँ पे जो डिक्लेरेशन है मुझे यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे मुझे सिग्नेटरी को चूज करना है और फिर कर देना है फाइल विथ ईवीसी। मेरे पास ओटीपी आ चुका है, वेरीफाई। दोस्तों मेरा यहाँ पे जो GSTR 1 है वो फाइल हो चुका है। अब मैं करूँगा GSTR 3B को फाइल। ध्यान से देखिएगा इस पे। दोस्तों देखिए यहाँ पे तो हम लोग GSTR 1 फाइल कर दिए, क्योंकि मेरा कोई ट्रांजैक्शन नहीं था, ना तो बी टू बी ना बी टू सी, ना कोई डेबिट नोट क्रेडिट नोट, ना ही कुछ था। तो मैं यहाँ पे GSTR 1 फाइल कर दिया। अब मैं GSTR 3B फाइल करने जाऊंगा। क्या मैं यहाँ पे GSTR 1 नील किया तो क्या मैं नील GSTR 3B में नील फाइल करूंगा? ध्यान रखिएगा, अगर मैं कोई परचेस करता हूँ, हो सकता है कि मैंने वो परचेस उस महीने किया पर मेरा कोई सेल नहीं हुआ, इस केस में मैंने परचेस कर लिया, परचेस कर लिया तो मैं थ्री बी नील फाइल नहीं कर सकता। हो सकता है कि पिछले महीने का रिटर्न मैंने लेट फाइल किया था, इस महीने मुझे उसका लेट फी देना पड़ेगा, तो उस केस में भी मैं नील GST 3B file नहीं कर सकता। इस तरह से काफी सारा क्राइटेरिया है। तो क्राइटेरिया क्या क्या है वो हम लोग देखेंगे एक एक करके। तो देखिए यहाँ पे परचेस कुछ किया कि नहीं, पहले मैं वो चेक करूंगा। कैसे चेक करूंगा, मैं जाऊंगा जीएसटी टू ए में, उसके बाद मैं चेक करूंगा बी टू बी इनवॉइसेस। देखिए दोस्तों ये क्या बोल रहा है, no document found for the provided inputs, मतलब इस महीने कोई भी यहाँ पे परचेज नहीं किया हूं, कि नहीं किया है इस, इस पार्टी ने। अब पूछ सकते हैं कि मैंने जीएसटी टू बी क्यों नहीं देखा, क्योंकि कोई परचेस है ही नहीं तो टू बी में तो कुछ आएगा नहीं, इसलिए मैं टू ए में आके देखा कि भाई आपको दिखा दिया कि परचेस है, कोई परचेस नहीं है तो टू बी में आने का तो सवाल ही नहीं है। टू ए में नहीं है तो टू बी में कैसे आएगा, है ना। हो सकता है टू ए में टू ए में था, जो ड्यू डेट के अंदर फाइल नहीं किया तो टू बी में वो आएगा नहीं, पर परचेज नहीं है तो टू बी में आने का सवाल है ही नहीं। तो इस केस में यहाँ पे कोई परचेस नहीं है, ये लेट फी तो एप्लीकेबल होगा नहीं क्योंकि ये फर्स्ट टाइम जनवरी महीने में ही इनका रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो इस केस में कोई भी लेट फी नहीं है। तो मैं यहाँ पे आराम से क्या कर सकता हूँ, नील GST या थ्री बी फाइल कर सकता हूँ। अब मैं जाऊंगा थ्री बी के अंदर। यहाँ पे देखिए सवाल पूछ रहा है, do you want to file nil return? Nil form GST three B for a tax period can be filed if you have not paid any outward supplies. Already मैं नील GSTR 1 फाइल कर चुका हूं, मतलब मेरा कोई आउटवर्ड सप्लाईज है नहीं। Have not received any inward supplies, मैंने टू ए को चेक कर लिया, कोई भी इनवर्ड सप्लाईज है नहीं। Not have any liability for the particular tax period, भाई ये तो मेरा फर्स्ट टाइम रिटर्न है तो फिर कोई लेट फी या दूसरा कोई यहाँ पे बात है नहीं, तो मैं यहाँ पे मैं Nil Return फाइल कर सकता हूँ। ध्यान रखिएगा, अगर आप लोग कंटिन्यू फाइल कर रहे हो, किसी महीने आपने लेट फाइल की है और अगले महीने आपका ना कोई परचेज है ना कोई सेल है, उस केस में भी आपका थ्री बी नील नहीं जा सकता, आपको वो लेट फाइल लेट फी पे करना पड़ेगा। और जैसे आपका कोई लाइबिलिटी आ जाता है आप नील फाइल नहीं कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे मैं करूंगा यस और फिर करूंगा नेक्स्ट। उसके बाद मैं भी इसी देखिए यहाँ पे फाइल कर लूंगा।
वेरीफाई। मेरा यहाँ पे GST 3B nil GST 3B file हो चुका है। दोस्तों ये था प्रोसीड्योर nil GSTR 1 और nil GSTR 3B का। आजकल इतना ही। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना एकदम मत भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों, हैव ए नाइस डे।